नमस्कार दोस्तों, मैं रोगल स्वागत करता हूँ आप सभी का उडान IAS Academy की online platform पर दोस्तों, आज किस वीडियो में मैं आपके सामने उपस्थित हुआ हूँ एक बहुत ही महत्वपून जानकारी लेकर यह जानकारी है, हमारे संस्थान में जो नया बैच आरंभ हो रहा है, CGPSC प्रारंभिक परिक्षा का इस बैच के संबंद में चलिए, डीटेल में चर्चा करते हैं, तो CGPSC प्रारंबिक परिक्षा को लेकर, CGPSC प्री को लेकर एक नया बैच हमारे यहाँ पर आरंभ हो रहा है, रायपुर और बिलासपुर दोनों साखाओं में, तो रायपुर और बिलासपुर दोनों साखाओं में, CGPSC प्रारंबिक परिक्षा को लेकर एक नया बैच आरंभ हो रहा है, यह बैच आरंभ हो रहा है, एक मई से CGPSC प्री का नया बैच आरंभ हो रहा है, बात करूँ रायपुर में, तो रायपूर में city प्राजा ब्रांच जो हमारी है वहाँ पर ये बैच चलेगा जबकि बिलासपूर ब्रांच में भी यही बैच चलेगा Classes offline और online दोनों ही mode पर चलेगी Offline classes अगर आपको जुणना है तो आपको रायपूर में हमारे city प्राजा ब्रांच में विजिट करना होगा जबकि बिलासपूर के आसपास छेतर से अगर आप हैं तो जो बिलासपूर में हमारी ब्रांच है वहाँ पर आप विजिट कर सकते हैं city plaja branch का address अकर मैं आपको बताओ तो ground floor city plaja अनुपम garden के पास में है रायपूर जबकि बिलासपूर ब्रांच का address आप देख सकते हैं गांधी चोक में हमारी बिलासपूर में ब्रांच है तो offline classes रायपूर के city plaja branch में चलेंगी और बिलासपूर ब्रांच में भी चलेंगी दोनों जगह पर same team ही उडानकी काम करती है same team रायपूर में भी काम करती है और वही team बिलासपूर में भी काम करती है तो कहीं पे भी आप जुड़ सकते हैं आपको same team ही मिलेगी आप अगर रायपूर के आसपास किसी छेतर से हैं या फिर रायपूर में ही रहते हैं तो आप रायपूर के city plaja branch से offline classes से जुड़ सकते हैं अगर आप बिलासपूर या उसके आसपास के किसी छेतर से हैं तो आप बिलासपूर branch में offline classes से जुड़ सकते हैं इसके लावा online class की सुधा भी है, कहने का मतलब classes offline के साथ-साथ online भी चलेंगी online life classes चलेंगी, प्रतेक class का recorded video भी आपको दिया जाएगा life classes चलने का फाइदा क्या है, आप live हमसे जुडेंगे, वहीं पर आपको जो भी doubts है, जो भी बातचित करनी है, वो आप कर सकते है इसके लावा प्रतेक class का recorded video दिया जाएगा, PDF दिया जाएगा, तो CGPSC प्रारंबिक परिक्चा 2024 को लक्ष में रखकर ये बैच आरम किया जा रहा है CGPSC प्रारंबिक परिक्षा 2024 को लक्ष में रखा गया है CGPSC प्रारंबिक परिक्षा 2024 ये कब होगी तो फरवरी 2025 में होगी है तो देखा जाए तो लगबग 8-9 महिने का समय है तो ये batch 8-9 महिने को लेकर आरम किया जा रहा है इन आठ नौ महिनों में प्रारंभिक परिक्षा का पूरा का पूरा syllabus हम complete करा देंगे प्रारंभिक परिक्षा में जैसा कि आप सभी को पता होगा दो पेपर देने होते हैं पहला पेपर होता है GS का कहने का मतलब General Studies, सामानी अध्यन और दूसरा होता है CSET का कहने का मतलब Civil Services, Aptitude, Test कहने का मतलब योगिता परिक्षण Second paper qualifying paper होता है केवल qualify करना होता है आपको merit जो बनता है वो पहले paper से बनता है दोनो paper के संपूर्ण syllabus को cover कराएंगे हम पूरा 36 गड़ complete होगा, पूरा का पूरा भारत का सामानी अध्यन complete होगा, पूरा current टेफर इसी में सामिल होगा इसी में पूरा का पूरा विज्ञान, परियावन, प्रद्योगी की आपको complete कराएंगे हम पूरा maths, पूरा reasoning, पूरा भासा, भासा में हिंदी भासा, 36 गड़ी भासा कहने का मतलब प्रारंभिक परिक्षा के दोनो paper की संपून त्यारी हो जाएगी तो अगर आप प्रारंभिक परिक्षा 2024 की त्यारी कर रहे हैं तो आप इस batch से जुड़ सकते हैं, इस batch में एक बहुत ही अनुभवी टीम हुडान की काम करेगी अलग-अलग विशय के अलग-अलग faculties हैं, जो की लंबे समय से अपने-अपने विशयों पर काम कर रहे हैं तो उनको बहुत ही बड़ा अनुभव, बहुत ही लंबा अनुभव रहा है अपने-अपने विशयों का और अपडेटेड हैं, PSC की एकजाम सो, चाहे व्यापम की एकजाम सो, वे सभी लोग अपडेटेड हैं तो आपको अपडेटेड कंटेंट प्रवाइड करेंगे, जो की कही न कहीं एकजाम के लिए बहुत ही उप्योगी होंगे तो देख सकते हैं, आफलाइन और आउनलाइन दोनों ही मोड पर क्लासेस चलेंगी आफलाइन क्लासेस से अगर आप जुड़ना चाहते हैं, तो रायपूर के सिटी प्लाज़ा परांच में और बिलासपूर परांच में क्लासेस चलेंगी Online आप कहीं से भी घर बेटे हम से जुड़ सकते हैं समय की बात करूं तो राइपूर में जो Classes चलेंगी सुबह साड़े साच बजे से साड़े 10 बजे तक जबकि विलासपूर में जो Classes चलेंगी सुबह साथ बजे से 10 बजे तक तिं तिन घंटे की Classes चलेंगी तो बिलासपूर का समय सुभह 7 बजे से 10 बजे तक का है जबकि राइपूर सिटी प्लाजा का जो समय है सुभह 7 बजे से 10 बजे तक का है जुड़ सकते हैं नियुंतम फीस के साथ ये बैच हम आरम कर रहे हैं अगर आप जल्दी ही रजिस्ट्रेशन कराते हैं या एड्मिशन लेते हैं तो आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा क्योंकि हमने प्रथम 50 विद्यार्थियों में विशेश छूट का प्रावधान रखा है तो आप उन 50 विद्यार्थियों में सामिल होकर उस डिस्काउंट का फाइदा भी लाब भी ले सकते हैं और अधिक जानकारी के लिए आप दियेगे नंबर पे संपर्क कर लीजे आपको जिस भी ब्रांच से जुणना है रायपूर में सिटी प्लाजा ब्रांच में ये बैच चलेगा जबकि बिलासपूर ब्रांच में भी ये बैच चलेगा तो आप जिस भी ब्रांच से जुणन भासा की तो भासा सुधिर सर पढ़ाएंगे, बात करूं मैं गडित विशय की गडित विशय मैं पढ़ाऊंगा, इसी प्रकार भुगोल को रियास सर पढ़ाएंगे, इसी प्रकार अलग-अलग जो फैकल्टीस आमने हमारे यूट्यूब चैनल पे देखे हैं, वही फैकल्ट 2024 की तयारी अभी से start कर दीजे क्योंकि pre में ही थोड़ा सा risk हो गया है pre में जो changes आ रहा है अगर मैं बात करूँ कि 2017 से 2017 PSC pre की बात करूँ मतलब जो merit बन रहा है वो paper 1 से बन रहा है paper 2 के वल आपको qualify करना होता है qualify कर लिए काम खतम qualify करने के लिए जो general candidate है उनको general candidate को दोसों में 66 अंक लाने होते है minimum जबकि जो category में है OBC SCST इनको 46 अंक minimum दोसों में लाने होते है कहने का मतलब general को 33% लाना होता है और OBC SCST को 23% लाना होता है केवल qualify करना होता है merit जो बनता है वो merit list तयार होता है paper number 1 से जो merit list तयार होता है ये paper number 1 से होता है paper number 1 से अब merit list paper number 1 से तयार होता है मतलब cut off paper 1 से ही decide होता है paper 2 केवल आपको qualify करना है cut off जो आप सुनते आए हैं कि 82 नंबर गया 90 नंबर गया 100 नंबर गया 130 नंबर गया 136 नंबर गया वो cut off किसका रहता है paper 1 का लेकिन paper 2 आपको qualify करना है अब बदलाओ बहुत सारा हुआ 2017 का paper की बात करू तो 2017 का pre का paper अच्छा था average paper था मतलब की जैसा होना चाहिए ना actual में 2017 का paper वैसा था चाहे वो GS का बात करूँ चाहे मैं CSET का बात करूँ अच्छा paper था cut off भी ठीटा गया था पहला साल था जब आप देखने को मिला की paper second को qualify कर दिया गया है पहला साल था यहां पे cut off लगबग 82 नंबर के आसपस गया उसके बाद जो 2018 का paper हुआ और 2019 का paper हुआ यह बहुत ही आसान कर दिया यह बहुत ही आसान जीएस को भी और CSET को भी बहुत ही आसान कर दिया cut off में बहुत ही बढ़ोतरी देखने को मिली यहां पे cut off लगबग 128 गया तो यहां पे लगबग 140 के आसपस पसला गया उसके बाद जो तीन वर्स हुए 2020 PSC pre 2021 PSC pre 2022 PSC pre बहुत ही कठिन कर दिया चाहे वो GS का पेपर हो चाहे वो CSET का पेपर हो दोनों को बहुत ही कठिन कर दिया 21 और 22 का तो बहुत ही ज़्यादा कठिन था इसलिए cut off यहां पे गिरता हुआ दिखाई दिया 2020 में cut off 105 के आसपस गया था 2021 में cut off 72 के आसपस गया 2022 में 92 के आसपस cut off रहा इस बार जो एक्जाम हुआ 2023 यह बहुत ही आसान कर दिया 2023 को बहुत ही आसान कर दिया इसलिए cut off 136 के आसपस महुच कया तो कुछ fix नहीं है कि पेपर कैसा आना है तो जो इससे अब date है न कहीं न कहीं वही आपको पढ़ा पाएगा वही आपको guide कर पाएगा केबल पढ़ने से PSC निकलना होता तो पढ़ाई तो सारे बच्चे कर रहे हैं एक proper guidance चाही होता है आप देख सकते हैं किस प्रकार से pre में दिक्कते आ रही है कभी pre में कुछ fix नहीं रहा है कहां से प्रस्णा रहा है किस variety का प्रस्णा रहा है tough ही आ रहा है कि आसान ही आ रहा है कुछ fix नहीं रहा है यह 2017 से लेके अभी तक की बात किया हुँ है जब से paper second को qualifying paper किया गया था हमारे जो faculties हैं हमारी जो team है कही न कहीं updated है लगातार exams के paper को देख रहे हैं analysis कर रहे हैं updated हैं तो जो आपको content provide करेंगे पूरे updated रहेंगे वरतमान के pattern को ध्यान में रखे कहीं न कहीं आपको पूरा guidance मिलेगा तो बहुत सांदार team है बड़ी team है अलग-अलग विशे के अलग-अलग faculties हैं अपने विशे में बहुत लंबे समय से काम कर रहे हैं तो बहुत लंबा चड़ा उनका नुभा हो चुका है उनको पता है PSC का दायरा की प्रस्ण कहां से पूछ सकता है व्यापम का दायरा की व्यापम प्रस्ण कहां से पूछता है तो आप हमसे जुड सकते हैं इस बैट से आप जुड सकते हैं बहुत ही सांदार तरीके से आपको गाइड किया जाएगा, तयार किया जाएगा, 2024 प्रारंबिक परिक्षा के लिए, आपका जो सपना है, DC बनने का, DSP बनने का, उसको कहीं न कहीं हम पूरी कोसिस करेंगे कि पूरा कर पाएं, तो आप हम से जुड़ सकते हैं, अगर आप इस कर लिजे, आपको सारी जानकारी दे दी जाएगी, जुड़िये हम से अपनी तयारी को एक सही दिसा अप्तदान करिए, कल एक मई से ये बैच आरंब हो जाएगा, एक मई से ये बैच आरंब होगा, समय होगा रायपूर में सुबह साड़े साथ बजे से साड़े दस बजे और बिलासपूर ब्रांच में सुभह 7 बजे से 10 बजे तक तो रायपूर और बिलासपूर दोनों ही साखाओं में ये बैच आरम हो रहा है आप कहीं पे भी जाकर इस बैच से जुड़ सकते हैं सेम टीम ही दोनों जगह पर आपको मिलेगी चलिए मैं मिलूंगा आप से अगले